Hello dear students, welcome back to my channel with another exercise. तो आज की जो क्लास है वो सेकंड क्लास है Spoken english की। अगर आपने फर्स्ट क्लास नहीं अटेंड की है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल पर विज़िट कर सकते हैं और उसे देख सकते हैं। तो आज की सेकंड क्लास हम स्टार्ट करते हैं। पिछले क्लास में हमने किसके बारे में पढ़ा था? हमने am is are के यूज़ के बारे में पढ़ा था और उससे कुछ बहुत कुछ सीखने को मिली थी हमें। आज भी हम am is are का यूज़ करते हुए ही नेक्स्ट जो जिस तरह के सेंटेंस बनते हैं उन्हें हम सीखेंगे। और देखने में तो ये बहुत ही ज़्यादा आसान सेंटेंस लग रही है, लेकिन कभी-कभी मिस्टेक हो ही जाती है, इसलिए आप वीडियो को स्किप मत कीजिए और पूरा देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है मैं एक किसान हूँ, I am a farmer. इसका english क्या होगा? I am a farmer. I means मैं, एम मीन्स हूँ, अ मीन्स एक और किस, फार्मर मीन्स किसान। तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट है वो क्या है? सिंगुलर है, इसलिए हमने इसके साथ क्या यूज़ किया? अ यूज़ किया। ओके, एक ही किसान है इसलिए हमने अ फार्मर यूज़ किया। अब हमने ए क्यों नहीं कहा, आ क्यों कहा, वो नेक्स्ट वीडियो हम में हम डिटेल में जानेंगे। फ़िलहाल जो हम सीख रहे हैं पहले उसको सीख लेते हैं, उसको हैबिट बना लेते हैं अपनी, उसके, अ, उसमें प्रैक्टिस कर लेते हैं। ओके, आ और ए क्यों कब कहा जाता है ये हम लोग नेक्स्ट जब ग्रामर से, अ, स्टार्ट करेंगे तब हम उसमें सीखेंगे। क्लियर है? ओके, तो नेक्स्ट सेंटेंस है मैं एक विद्यार्थी हूँ। इसका english क्या होगा? I am a student. I am a student. आप एक कवि हैं, you are a poet. You are a poet. Okay, next, आप एक शिक्षक हैं, you are a teacher. You are a teacher. अगर आपने अपने साथ नोटबुक लेकर नहीं रखा है तो प्लीज़ आप नोटबुक लेकर बैठ जाइए और जिस सेंटेंस में और, अ, जिस पॉइंट, अ, को आपको लगता है कि नहीं पता है, आपको नोट डाउन करनी चाहिए, तो आप तुरंत उसे नोट डाउन करो। ओके, तुम एक नौकर हो, you are a servant. You are a servant. तुम एक छात्र हो, you are a student. वह एक नर्स है, she is a nurse. वह एक कलाकार है, he is an artist. यहाँ पर एन आर्टिस्ट हमने कहा, क्यों? क्योंकि कलाकार का जो english होता है वो क्या होता है? आर्टिस्ट। और ये किससे शुरू हो रही है, कौन से लेटर से? तो ए से। तो ए जो क्या है वो वॉवेल है और वॉवेल से शुरू होने वाले जो नाउन होते हैं उसके आगे हम लोग क्या यूज़ करते हैं? एन यूज़ करते हैं। ओके, तो इसलिए हमने क्या कहा? वह एक कलाकार है, मीन्स इसका english क्या होगा? He is an artist. वह एक गायिका है, she is a singer. वह एक अभियंता है, he is an engineer. अब इंजीनियर का जो इंजीनियर जो वर्ड है उसका पहला लेटर क्या है? E. You can see here E. तो ई से ई क्या है? वॉवेल है, इसलिए उसके आगे हमने क्या यूज़ किया? एन यूज़ किया। ओके ओके नेक्स्ट है, वे एक शिक्षक है, he is a teacher. अब यहाँ पर वे जो वर्ड है ऐसा लग रहा है जैसे एक से ज़्यादा पर्सन है, बट यहाँ पर एक वर्ड है, क्या है? एक, मीन्स एक ही टीचर के बारे में बात की, की जा रही है, तो वे एक शिक्षक है, he is a teacher.
Ram एक नेता है, Ram is a leader. Shyam एक डाकिया है, Shyam is a postman. Sita एक डॉक्टर है, सीता is a doctor. हम लोग शिक्षक हैं, we are teachers. यहाँ पर हमने टीचर्स कहा, क्यों? क्योंकि हम लोग जो है, इससे क्या पता चल रहा है कि एक से ज़्यादा पर्सन है, तो ये प्लूरल है। एक से ज़्यादा पर्सन हो जाने पर क्या हो जाता है? प्लूरल हो जाता है वो। तो इसलिए हम लोग शिक्षक को भी क्या बनाएंगे? प्लूरल बनाएंगे। तो टीचर से टीचर्स हो जाएगा। टीचर सिंगुलर है, टीचर्स प्लूरल है, तो वी आर टीचर्स। तुम लोग छात्र हो, you are students. आप लोग डॉक्टर हैं, you are doctors. एक से ज़्यादा पर्सन है इसलिए डॉक्टर्स। वे लोग किसान हैं, they are farmers. Ram और गोपी नौकर हैं। राम और गोपी कितने पर्सन हैं? दो पर्सन है, इसलिए नौकर का english क्या होता है? सर्वेंट। अगर सिंगुलर होता तो सर्वेंट होता, लेकिन यहाँ पर एक से ज़्यादा है पर्सन है, इसलिए यहाँ पर सर्वेंट्स कहा जाएगा। Ram and Gopi are servants. तुम एक किसान हो, you are a farmer. तुम लोग किसान हो, you are farmers. अब देखिए तुम और तुम लोग का एक ही english होता है, you. Okay, तो जब सिंगुलर हो तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे? अ। और जब प्लूरल हो तो हम लोग अ का यूज़ नहीं करेंगे, डायरेक्ट हम लोग जो नाउन है उसमें एस या ई एस ऐड कर देंगे। आप एक अफसर हैं, you are an officer. अब एन हमने यूज़ किया क्यों? क्योंकि अफसर का, अफसर जो वर्ड है उसका जो पहला लेटर है वो क्या है? ओ। ओ क्या है? वॉवेल, इसलिए हमने क्या यूज़ किया? An. You are an officer. आप लोग अफसर हैं, you are officers. अब एक से ज़्यादा अफसर है इसलिए हम लोग क्या करेंगे? ऑफिसर्स लिखेंगे। राम एक लेखक है, राम is a writer. अब राम क्या है? एक ही लेखक के बारे में बात की जा रही है यहाँ पर।
इसलिए हम कहेंगे Ram is a writer. Ram और श्याम लेखक हैं, Ram and Shyam are writers. मैं कवि हूँ, I am a poet. अब यहाँ पर एक तो नहीं लिखा है, लेकिन आपको समझना है कि एक ही कवि के बारे में बात की जा रही है, तो I am a poet. अब मैं हम, अ, हम सब अगर ये कहें कि, अ, मैं कवि हूँ, तो कोई पर्सन खुद में ही बहुत सारा कवि तो नहीं हो सकता ना, एक ही कवि होगा वो, खुद में ही उसकी वि-, अ, जो विशेषता है वो कवि की है, तो एक ही कवि की बात की जा रही है, तो वहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे, हिंदी में यू, अ, एक बोला जाए या ना बोला जाए, लेकिन आपको इंग्लिश में ज़रूर अ का यूज़ करना है। मैं एक कवि हूँ या मैं कवि हूँ, I am a poet. हम लोग कवि हैं, वी आर पोएट्स। अब यहाँ पर देखिए एक से ज़्यादा पर्सन के बारे में बात की जा रही है, तो इसलिए हम लोग कवि का जो इंग्लिश होगा पोएट, उसे भी प्लूरल बनाएंगे, पोएट्स। ओके, तो हम लोग कवि हैं, वी आर पोएट्स। वह नर्तकी है, यहाँ पर एक नहीं लिखा, लेकिन ये समझ में आ रही है कि किसी एक नर्तकी के बारे में, नर्तकी मीन्स डांसर, ओके, एक डांसर के बारे में बात की जा रही है, तो क्या कहेंगे, शी इज़ अ डांसर। वे नर्तकियाँ हैं, अब एक से नर्तकियाँ प्लूरल है, इसलिए हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, हम लोग डांसर्स लिखेंगे, डांसर्स यूज़ करेंगे, तो दे आर डांसर्स। मेरे पिता नेता हैं, my father is a leader. अब यहाँ पर है, है तो हमने आर यूज़ क्यों नहीं किया, यहाँ पर जो थर्ड पर्सन है, थर्ड, थर्ड पर्सन के सिंगुलर के साथ हमेशा क्या यूज़ होता है, इज़ यूज़ होता है, पिछले क्लास में हमने पढ़ा था। ओके, तो my father is a leader, मेरे दोस्त लोग नेता हैं। अब एक से ज़्यादा दोस्त है और सभी के सभी नेता हैं, तो एक से ज़्यादा पर्सन है, प्लूरल है, इसलिए हम लोग लीडर जो वर्ड है उसको भी प्लूरल बनाएंगे, यानी लीडर्स। मेरे दोस्त लोग नेता हैं, माय फ्रेंड्स आर लीडर्स। तो इसे एक बार फिर से हम लोग देख लेते हैं, या इस, अ, एक्सरसाइज में हमने क्या सीखा। इस एक्सरसाइज में हमने सीखा कि अगर सिंगुलर है, नाउन अगर सिंगुलर है तो उसके साथ हम लोग अ का यूज़ करेंगे या एन का यूज़ करेंगे। अगर नाउन प्लूरल है तो उसके साथ अ और एन का यूज़ नहीं करेंगे, बल्कि नाउन जो है उसमें हम लोग एस या ई एस ऐड करेंगे। तो एक बार हम लोग इसे देख लेते हैं फिर से दोबारा, फिर मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से इसको प्रैक्टिस करनी है। मैं एक किसान हूँ, I am a farmer. मैं एक विद्यार्थी हूँ, I am a student. आप एक कवि हैं, यू आर अ पोएट। आप एक शिक्षक हैं, यू आर अ टीचर। तुम एक नौकर हो, यू आर अ सर्वेंट। तुम एक छात्र हो, यू आर अ स्टूडेंट। वह एक नर्स है, शी इज़ अ नर्स। वह एक कलाकार है, ही इज़ एन आर्टिस्ट। वह एक गायिका है, शी इज़ अ सिंगर। वह एक अभियंता है, He is an engineer. वे एक शिक्षक है। He is a teacher. Ram एक नेता है। Ram is a leader. Shyam एक डाकिया है। Shyam is a postman. Sita एक डॉक्टर है। Sita is a doctor. हम लोग शिक्षक हैं। We are teachers. तुम लोग छात्र हो। You are students. आप लोग डॉक्टर हैं। You are doctors. वे लोग किसान हैं। They are farmers. Ram और गोपी नौकर हैं। Ram and Gopi are servants. तुम एक किसान हो। You are a farmer. तुम लोग किसान हो। You are farmers. आप एक अफसर हैं। You are an officer. आप लोग अफसर हैं। You are officers. Ram एक लेखक है। Ram is a writer. Ram और श्याम लेखक हैं। Ram and Shyam are writers. मैं कवि हूँ। I am a poet. हम लोग कवि कवि हैं। We are poets. वह नर्तकी है। She is a dancer. वे नर्तकियाँ हैं। They are dancers. मेरे पिता नेता हैं। My father is a leader. मेरे दोस्त लोग नेता हैं। My friends are leaders. अब आप अपने नोटबुक में जो सेंटेंस आपको नहीं पता आप उसे लिख लो और बार बार प्रैक्टिस करो और साथ में वोकेबुलरी भी लिखना मत भूलिए। यहाँ पर दिया हुआ है, you can see very clearly, और आपको इसे लिखनी है अपने कॉपी में, अगर अपनी नोटबुक में। अगर आप चाहते हो कि आप english बहुत ही अच्छी तरह से बोलो तो आपको प्रैक्टिस करनी ही करनी है। और आपको प्रैक्टिस किस तरह से करनी है, जो सेंटेंस है आपके सामने उसको आपको बार-बार बोलना है, तब तक बोलना है जब तक कि आपकी हैबिट ना बन जाए वो, तब तक बोलनी है जब आप इजीली आपके, अम, आप उसे ना बोलो। ओके, तो जब आप इसे अपनी हैबिट बना लोगे, जब आप इसमें प्रैक्टिस करोगे तो आप देखोगे कि आप ऑटोमेटिक बोल रहे हो, आपको सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जो हिंदी देखते हो, ब-, आ, अभी क्या होता होगा कि आप जो, अम, ए, हिंदी देखते हो उसको पहले माइंड में ट्रांसलेट करते हो english में। वी मीन्स हम लोग, आर मीन्स हैं, शिक्षक का होगा english टीचर, इस तरह से। लेकिन नहीं, जब आप इस तरह से प्रैक्टिस करते रहोगे करते रहोगे तो वन डे आप पाओगे कि आप बिना सोचे ही उसको english में कन्वर्ट कर रहे हो, बिना सोचे आप english में उसको ट्रांसलेट कर रहे हो। ओके, तो ये थी एक्सरसाइज और आज थी क्लास सेकंड। तो मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में एक नए एक्सरसाइज के साथ। और अपनी english सीखने की जर्नी रोकिएगा मत, हमारे साथ आप प्रैक्टिस कीजिए और यकीनन आप एक दिन english ज़रूर बोलना स्टार्ट कर देंगे। तो मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। ओके, मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। Thank you.